हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे किचन में। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
आज मैं लेके आई हूँ आलू गोभी और मटर की मसालेदार सब्जी। एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप इसे रोटी, पूरी, चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। तो चलिए फिर बनाते हैं। ये देखिए, हमने दो बड़े साइज़ के आलू जिसे छोटे टुकड़ों में कट किया है, ढाई सौ ग्राम गोभी है जिसे कट कर लिया है और ये सौ ग्राम मटर है। चलिए गैस को ऑन करते हैं और कढ़ाई चढ़ाएंगे। तो कढ़ाई गर्म हो गई है तो हम इसमें दो चम्मच तेल डालेंगे। आप जो भी तेल इस्तेमाल करते हैं वो डाल लीजिए। देख सकते हैं तेल गर्म हो गया। तो अब हम इसमें गोभी डालेंगे जो हमने कट करके रखा है। साथ में हम आलू भी डालेंगे और इसे दो से तीन मिनट तक फ्राई करेंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स करके हम इसे दो से तीन मिनट तक मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे। अब हम इसमें मटर डालेंगे और फिर से हम इसे मीडियम आंच पर तीन से चार मिनट तक फ्राई करेंगे ताकि इसमें अच्छा सा कलर आ जाए। अब हम इसे ढक देते हैं और ढक के इसे फ्राई करेंगे। जब तक फ्राई होती है, ये देखिए एक बड़े साइज का प्याज, आठ से दस कलियां लहसुन और एक इंच अदरक का टुकड़ा है, इसका हम पेस्ट तैयार करेंगे। ये देखिए हमने इसका पेस्ट तैयार कर लिया। और ये एक बड़े साइज का टमाटर है, इसका भी हम पेस्ट तैयार करेंगे। अब इधर हम चेक करते हैं, देख सकते हैं आलू और गोभी में कलर आना शुरू हो गया है। हम इसे एक मिनट और फ्राई करेंगे। बस ये अच्छे से फ्राई हो गया है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए हमने इसे एक प्लेट में निकाल लिया। अब हम सेम कढ़ाई में फिर से दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। तो तेल गरम हो गया है तो हम इसमें दो तेज पत्ता, एक चम्मच जीरा और ये दो से तीन हरी मिर्च। मिर्च आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। अब हम इसमें प्याज, लहसुन अदरक वाला पेस्ट डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए।
और फिर से हम इसे दो से तीन मिनट तक मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे, जब तक कि प्याज का कलर चेंज ना हो जाए। ये देखिए, प्याज का कलर चेंज हो गया है, इसका मतलब प्याज हमारा फ्राई हो गया है। अब हम इसमें टमाटर वाला पेस्ट डालेंगे, इसे मिक्स करते हैं। ये देखिए, इसे अच्छे से मिक्स कर लिया और इसे हम ढक के दो से तीन मिनट तक मीडियम आंच पर फ्राई कर लेंगे। बीच बीच में चलाते रहे। फिर से इसे ढक्कन ढक देते हैं। तो बस प्याज और टमाटर फ्राई हो गया। अब हम इसमें मसाला डालेंगे। तो मसाला में हमने एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच हल्दी, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर और आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसे हम मिक्स करते हैं और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे ताकि मसाला अच्छे से फ्राई हो जाए। तो इसका हम ढक्कन ढक देते हैं। ये देखिए, मसाला फ्राई हो गया है। तो इसे अच्छे से मिक्स करते हैं एक बार। अब हम आलू गोभी मटर डालेंगे जो हमने फ्राई करके रखा था और फिर से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, आलू गोभी को हमने अच्छे से मसाला के साथ मिक्स कर लिया। अब हम इसमें नमक डालेंगे। तो हमने नमक पहले नहीं डाला है, तो स्वाद के अनुसार नमक डाल लीजिए। तो दो छोटा चम्मच हमने यहाँ पे नमक डाला और इसे फिर से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे एक मिनट तक फ्राई करेंगे।
अब हम इसका ढक्कन ढक देते हैं ताकि गोभी और आलू अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए, तीन से चार मिनट हो गया है। आलू और गोभी अच्छे से सॉफ्ट भी हो गया है और साथ में मसाला भी अच्छे से पक चुकी है। तो बस अब हम इसमें एक कप पानी डालेंगे। तो ग्रेवी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं और इसे मिक्स करते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें एक छोटा चम्मच गरम मसाला डालेंगे और हल्का सा फिर से मिक्स करेंगे। अब हम इसे ढक्कन ढक के मीडियम आंच पर दो मिनट तक पका लेंगे। तो बस दो मिनट हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और ऊपर से थोड़ा सा कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे। तो बस आलू गोभी और मटर की मसालेदार सब्जी बनके तैयार है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे रोटी, पूरी या फिर चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.